Anda ki omelette कैसे बनाई जाती है। पहले तेल डाली गई है, उसके बाद प्याज मिर्च डाली गई है और थोड़ी सी भूंज कर उसको थोड़ी लाल हो जाती है, रंग थोड़ी अलग हो जाती है। उसके बाद अंडा डाल दी जा रही है। देख सकते हैं अंडा डाला गया है और ताप बिल्कुल अधिक हो चुकी है और धीरे धीरे ताव भी होने लगी है और अंडा लगभग सब डाल दिए गए हैं और ये शुरू कर दिए हैं बनाने के लिए। इसके बाद थोड़े से आपको अपने चम्मच से चलानी पड़ती है। ये आप देख सकते हैं धीरे धीरे होने चली है। काफ़ी आसान है, बहुत ही आसान है बनाने में, आपको बस सामान की ज़रूरत पड़ती है। ये देख सकते हैं। उसके बाद थोड़ी सी हल्की हो जाने के बाद नमक डाली जाती है। नमक डालने के बाद जिस हिसाब से अंडे हैं उस हिसाब से नमक डाली जाती है ताकि ना ज़्यादा लगे ना कम लगे, स्वादिष्ट अच्छी हो। और ये देख सकते हैं धीरे धीरे होने चली है और इसको आराम से इधर उधर करके ताव, जितनी ताव भी अधिक नहीं होना चाहिए, मीडियम में, अगर अधिक है तो मीडियम कर दीजिए ताकि धीरे धीरे हो और अच्छा हो, स्वादिष्ट हो। बहुत ही बेहतरीन। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी और स्वादिष्ट धीरे धीरे होने चली है और काफ़ी अच्छी होती है, बहुत ही बढ़िया, काफ़ी मेहनत से बनाए जा रहे हैं। और ये आप देख सकते हैं धीरे धीरे बिल्कुल रेडी हो चुकी है और कुछ नहीं, बिल्कुल आसान है, आसान है। आप तेल डालिए और प्याज डालिए, मिर्च डालिए, उसके तेल गर्म होने के बाद थोड़ा सा भून दीजिए और अंडा डाल दीजिए और अपनी चम्मच से चला दीजिए, धीरे धीरे होते रहेगी। वही आप देख सकते हैं किस तरह से बनाई जा रही है, बिल्कुल आसान तरीके से। ठीक है, टेक केयर हो चुकी है। Thank you my dear friends.